बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है सिंटैक्स और आज की इस वीडियो में हम ओरिजिन ऑफ सिंटैक्स देखेंगे कि वर्ड सिंटैक्स कहाँ से आया है, डेफिनेशन ऑफ सिंटैक्स देखेंगे, एक्सप्लेनेशन ऑफ सिंटैक्स देखेंगे, सिंटैक्टिक कैटेगरीज देखेंगे, यानी कि सिंटैक्स के अंदर एक सिंटैक्स के अंदर एक टॉपिक है सिंटैक्टिक कैटेगरीज का, उसको एग्जांपल के साथ समझने की कोशिश करेंगे और सिंटैक्स के कॉन्स्टिट्यूएंट्स को देखेंगे कौन से कॉन्स्टिट्यूएंट हैं। यहाँ पे मैंने मेंशन किए हुए हैं कि सिंटैक्टिक कैटेगरीज दो तरह की होती हैं, लेक्सिकल और फंक्शनल। लेक्सिकल के अंदर नाउन आता है, वर्ब आता है, एडजेक्टिव आता है और एडवर्ब आता है। फंक्शनल के अंदर प्रोनाउन आता है, प्रपोजिशन आता है, कंजक्शन आता है और डिटरमाइनर्स आते हैं। इसके अलावा सिंटैक्टिक कॉन्स्टिट्यूएंट्स जो होते हैं वो नाउन होते हैं, proper noun, verb, intransitive verb. इसी तरह सेंटेंस एस जो है वो सेंटेंस को रिप्रेजेंट करता है, एन पी नाउन फ्रेज को, बी पी वर्ब फ्रेज को, ए पी एडजेक्टिव फ्रेज को, ए आर टी आर्टिकल को करता है, सी ओ एन कंजक्शन को करता है, इसी तरह डी ई टी डिटरमाइनर को करता है। पर आज के इन टॉपिक्स की तरफ जाने से पहले मैं यूट्यूब पे आपको अपना चैनल दिखाना चाहती हूँ। B S English literature notes का यूट्यूब पे मेरा चैनल है जिस पे लिटरेचर और Linguistics के बहुत सारे टॉपिक्स मैंने अपलोड किए हुए हैं। अच्छी बात यह है कि हर वीडियो के notes उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप ले सकते हैं। आज की वीडियो के notes भी आज की वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए होंगे। दिए हुए लिंक पे क्लिक करेंगे आप मेरी वेबसाइट पे चले जाएंगे, वहाँ से notes PDF आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ, जिसमें सबसे पहले हम सिंटैक्स की डेफिनेशन को डिस्कस करेंगे। Linguistics के अंदर सिंटैक्स को कुछ इस तरीके से डिफाइन किया जाता है। Syntax is such branch of linguistics in which the rules of language that show how the words of that language are to be arranged to make a sentence of that language. तो सिंटैक्स लिंग्विस्टिक की एक ऐसी ब्रांच है जिसके अंदर हम स्टडी करते हैं उन रूल्स के बारे में कि किस तरीके से हम वर्ड्स को जोड़ के सेंटेंस बना सकते हैं, ऐसे सेंटेंस जो ग्रामेटिकली भी ठीक हो और सेमेंटिकली भी ठीक हो, यानी कि उनका स्ट्रक्चर भी ठीक हो और उनका मीनिंग जो कन्वे हो वो भी ठीक हो। Syntax basically scientific study of sentence को कहते हैं कि सेंटेंस की साइंटिफिक स्टडी सिंटैक्स होती है। इसके अंदर हम देखते हैं कि वर्ड्स को किस तरीके से अरेंज किया जाए कि प्रॉपर सेंटेंस हमारे पास बन के सामने आए। एक और डेफिनेशन मेरे पास है, it is the study of how words are combined together to form a sentence. लफ्ज़ों को एक साथ कैसे जोड़ा जाता है कि जुमला बन सके। जैसे कि आपके सामने ये डेफिनेशन का जुमला भी मौजूद है, वो ग्रामर की रूह से भी ठीक है और इसका मीनिंग भी प्रॉपर कन्वे हो रहा है। सिंटैक्स एक ऐसी ब्रांच है लिंग्विस्टिक की जिसका सारा फोकस स्ट्रक्चर ऑफ सेंटेंस पे होता है। इसके बाद एक और ब्रांच है Linguistics की जिसका नाम है सेमेंटिक्स, उसके अंदर सेंटेंस के मायने को डील किया जाता है, लेकिन सिंटैक्स के अंदर भी मायने का ख्याल रखा जाता है। सिंटैक्स के अंदर ज़्यादातर फोकस जो होता है वो स्ट्रक्चर पे होता है, यानी कि जुमले एक सेंटेंस के अंदर कितने पार्ट्स ऑफ स्पीच, कितने एलिमेंट्स, कितने यूनिट्स, कितने कॉन्स्टिट्यूएंट्स मौजूद है और क्या वो तरतीब से लिखे गए हैं कि मायने कन्वे किया जा सके या फिर सेंटेंस जो है वो ग्रामर की रूह से ठीक हो।
सिंटैक्स वर्ड ग्रीक ज़बान से निकला है और इसका मतलब होता है टुगेदर या अरेंजमेंट। किसी चीज़ को एक साथ लेके आना या किसी चीज़ को प्रॉपर तरीके से अरेंज करना। ऑब्वियसली वर्ड्स को अरेंज करने को सिंटैक्स कहते हैं। सिंटैक्स के अंदर पहले पार्ट्स ऑफ स्पीच का ख्याल रखा जाता था, noun, pronoun, verb, adverb, adjective, conjunction, interjection, इन चीज़ों का। लेकिन अब ज़्यादा, अब क्योंकि एक्टिव पैसिव आ गए हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट आ गए हैं, तो हर चीज़ का ख्याल रखा जाता है, हर तरह के रूल्स पे फोकस किया जाता है कि स्ट्रक्चर किस तरह से बेहतर सामने आ सकता है। सिंटैक्स का एक मकसद है और वो है ऐसे सेंटेंसेस बनाना जो ग्रामेटिकली ठीक हों और उन सेंटेंस की आइडेंटिफिकेशन करना जो ग्रामेटिकली ठीक नहीं है। हर वो सेंटेंस माना जाता है जो ग्रामेटिकली ठीक हो और उस सेंटेंस को लैंग्वेज से निकाल दिया जाता है जो ग्रामेटिकली ठीक ना हो। सिंटैक्स का ये काम है। सिंटैक्स जो ब्रांच है Linguistics की, वो राइटिंग के अंदर भी एनालिसिस करती है और स्पीच के अंदर भी एनालिसिस करती है। जो भी जुमला, चाहे वो पैसेज के अंदर हो, एसे के अंदर हो, पैराग्राफ के अंदर हो, टेक्स्ट के अंदर हो, वो भी ग्रामर की रूह से, ग्रामर के पॉइंट ऑफ व्यू से ठीक होना चाहिए। और जो अटरेंस होती हैं, जैसे कि आम ज़िंदगी में स्पीच की जाती हैं, वो भी सिंटैक्स के अकॉर्डिंग बिल्कुल ठीक होनी चाहिए। सिंटैक्स के अंदर उन ग्रामेटिकल रूल्स का ख्याल रखा जाता है जिनको मद्देनज़र रखते हुए वर्ड्स को कुछ इस तरीके से जोड़ा जाता है, कंबाइन किया जाता है कि हमारे पास अच्छे सेंटेंस जनरेट होते हैं या वो सेंटेंस जनरेट होते हैं जो ग्रामर के तहत बिल्कुल ठीक होते हैं। Syntax Categories जो हैं वो पार्ट्स ऑफ स्पीच के ऊपर बेस करती हैं। सिंटैक्टिक कैटेगरी के अंदर ज़्यादातर फ्रेज़ आती हैं या फ्रेज़ से नीचे सिर्फ वर्ड्स भी आ सकते हैं। For example noun phrase, verb phrase. और अगर हम सिर्फ वर्ड के लेवल पे बात करें, यानी कि लेक्सिकल कैटेगरी के ऊपर बात करें, तो सिर्फ नाउन, वर्ब, कंजक्शन, प्रपोजिशन, ये चीज़ें भी इसके अंदर आती हैं। सिंटैक्टिक कैटेगरी का मेन फोकस ये होता है कि ये मीनिंग क्या एक्सप्रेस करती है, ये इस पे ध्यान दिया जाए। अफिक्सेस अगर साथ लगते हैं तो क्या होता है, इसके अलावा किस स्ट्रक्चर के अंदर क्या चीज़ अकर होती है। सिंटैक्टिक कैटेगरी की एक खूबसूरती ये होती है कि अगर वर्ब फ्रेज़ है तो वो किसी भी वर्ब फ्रेज़ से चेंज हो सकता है, नाउन फ्रेज़ है तो वो किसी भी नाउन फ्रेज़ से चेंज हो सकता है। इन सेंटेंसेस के अंदर एग्जांपल दी हुई है। द कैट जो हमारे पास मौजूद है ये एक नाउन फ्रेज़ मौजूद है और अगर हम इसको द डॉग से चेंज कर दें या द चाइल्ड से चेंज कर दें जो कि नाउन फ्रेज़ ही हैं, तो देखें सेंटेंस बिल्कुल ग्रामेटिकली ठीक बनता है। और सिंटैक्टिक कैटेगरी जो यहाँ पे हमने चेंज की है वो है नाउन फ्रेज, क्योंकि कैट एक नाउन है और दा हमारे पास आर्टिकल है। तो दा कैट जो हमारे पास है ये एक नाउन फ्रेज है और अगर हम सिर्फ कैट, डॉग और चाइल्ड को भी चेंज कर दें तो ये हमारे पास सिर्फ नाउन चेंज होता है और इससे हमें पता लगता है कि सेम सिंटैक्टिक कैटेगरी जो है वो रिप्ले एक दूसरे की जगह ले सकते हैं और सही सेंटेंस बिल्ड हो सकते हैं। दो तरह की वर्ड कैटेगरीज किताब में मेंशन की गई हैं, एक फंक्शनल वर्ड कैटेगरी मेंशन की है, एक लेक्सिकल वर्ड कैटेगरी मेंशन की है।
सबसे पहले हम फंक्शनल वर्ड कैटेगरी को डिस्कस कर लेते हैं। फंक्शनल वर्ड कैटेगरी के अंदर वो लफ्ज़ आते हैं जिनके मायने ज़्यादातर फिक्स होते हैं, उनके अंदर हम अफिक्सिस की एडिशन नहीं कर पाते और इनको क्लोज वर्ड्स भी कहते हैं, जैसे कि कंजक्शन और प्रपोजिशन हो गए। लेक्सिकल वर्ड कैटेगरी के अंदर वो वर्ड्स आते हैं जो अपनी कैटेगरी चेंज कर सकते हैं, जैसे नाउन, वर्ब और एडजेक्टिव। अगर हमारे पास एक वर्ब मौजूद है टीच, टीच हमारे पास एक वर्ब मौजूद है, उसके साथ हम ई आर यानी कि एक अफिक्स लगा देते हैं तो हमारे पास वो नाउन बन जाता है टीचर करके। जो वर्ड अपनी कैटेगरी चेंज नहीं करते उनको हम फंक्शनल वर्ड्स कहते हैं, और जो वर्ड्स अपनी कैटेगरी चेंज कर लेते हैं हम उनको लेक्सिकल वर्ड कैटेगरी कहते हैं सिंटैक्स के अंदर। अब यहाँ पे कुछ morphological and syntactic properties of noun and class noun को डिस्कस किया हुआ है। अगर कोई भी सेंटेंस के अंदर नाउन मौजूद है तो वो अपने साथ प्लूरल एस भी लगा सकता है, अगर सिंगुलर होगा तो एस नहीं लगेगा, प्लूरल होगा तो उसके साथ लगेगा। इसके अलावा अगर अपॉस्ट्रॉफी वाला एस लगा दे तो पोजेशन को शो कर सकता है। इसके अलावा ये अपने साथ और मॉर्फीम भी लगा सकता है, जैसे ness, action, E R, I O N, M E T, A C E, H double O D, hood. और अगर वो सेंटेंस के अंदर मौजूद हो तो अपनी फ्रेज भी बना सकता है, जैसे आर्टिकल का इस्तेमाल अपने साथ कर सकता है, द कैट, द बॉल, कुछ भी। इसी तरह दिस, दैट, दीज, दोज, ये वर्ड भी उसके साथ लग सकते हैं, या वन टू थ्री भी लग सकते हैं। इसके अलावा इनके नाउन के इर्द गिर्द एडजेक्टिव होता है उसकी क्वालिटी को बयान करने के लिए, या उसके साथ प्रपोजिशन भी हो सकता है क्योंकि नाउन की प्लेस बताता है। मोस्टली प्रपोजिशन नाउन के साथ होता है क्योंकि सेंटेंस के अंदर नाउन की पोजीशन प्रपोजिशन ही बताता है। इस अगर हम वर्ब की प्रॉपर्टी, मोर्फोलॉजिकल प्रॉपर्टी देखें तो वर्ब के फॉर्म्स होती हैं फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, जिसके साथ ईडी का इजाफा हो सकता है, एस का, आईएनजी का इजाफा हो सकता है, जो हमें बताते हैं कि वर्ब जो हम यूज़ कर रहे हैं वो प्रेजेंट के अंदर कर रहे हैं, कॉन्टीन्यूस के अंदर कर रहे हैं या पास्ट के अंदर कर रहे हैं, किस सेंटेंस के अंदर कर रहे हैं। और जब हम सिंटैक्टिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ वर्ब देखते हैं तो उसके अंदर हम वर्ब की form do, have, has, was, were, will, shall जैसे वर्ड से चेंज करते हैं। जब हम एडजेक्टिव की क्वालिटीज़ देखते हैं, ये वही सिंटैक्टिक कैटेगरीज के अंदर आपको ये सारे रूल ही बताए हुए हैं कि एडजेक्टिव के कौन से रूल्स हैं, नाउन के कौन से रूल्स हैं और वर्ब के कौन से रूल हैं, ये आप आराम से देख सकते हैं। अब हम कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ सिंटैक्स देख लेते हैं कि एक सेंटेंस जो है उसके अंदर क्या क्या चीज़ें मौजूद होती हैं, कौन कौन से ग्रामेटिकल यूनिट्स मौजूद होते हैं, कौन कौन से ग्रामेटिकल पार्ट्स मौजूद होते हैं, कि हम नाम क्या देते हैं। जैसे कि द कैट, द आर्टिकल हमें पता है और कैट जो है एक प्रॉपर नाउन है, तो हम इसे कह सकते हैं कि ये नाउन फ्रेज है। एक नाउन फ्रेज के अंदर मोस्टली एक डिटरमाइनर होता है, यानी कि आर्टिकल वगैरह होते हैं, और उसके साथ नाउन हो सकता है। इसकी जगह पे प्रपोजिशन भी आ सकता है और एडजेक्टिव भी आ सकता है, क्योंकि नाउन के साथ अक्सर ये इस्तेमाल किया जाता है। अगर हम इसका ट्री डायग्राम देखें तो एस सेंटेंस जो है वो एस से रिप्रेजेंट किया गया है और एन पी मतलब नाउन फ्रेज। नाउन फ्रेज से मुराद ये है कि इसके अंदर नाम भी आ सकता है किसी का, इसके अलावा नाउन फ्रेज के अंदर डिटरमाइनर भी आ सकता है, एडजेक्टिव भी आ सकता है और साथ उसके कोई ना कोई प्रपोजिशन भी आ सकता है। इसके अलावा जो वर्ब फ्रेज है उसके अंदर वर्ब मौजूद होता है और एक और नाउन फ्रेज ऐड की जा सकती है, जैसे कि इसके अंदर किया हुआ है। वर्ब हमें दिया हुआ है लव और नाउन फ्रेज अगेन हमें दिया हुआ है अहमद।
नाउन फ्रेज के अंदर हमारे पास डिटरमाइनर भी हो सकता है, एडजेक्टिव भी हो सकता है या एक और नाउन भी हो सकता है। इसी तरह वर्ब फ्रेज के अंदर हमारे साथ एडवर्ब हो सकता है, वर्ब हो सकता है और एक नाउन फ्रेज भी हो सकता है। ये रूल्स हैं, आपको याद करने होंगे। पी और पी का मतलब ये है प्रेपोजिशन, डिटरमाइनर या फिर एक और नाउन। चंद एक रूल हैं जो आप याद कर लेंगे तो ट्री डायग्राम आपको बनाने में आसानी होगी। मोस्टली सेंटेंस जो अगर अकॉर्डिंग टू फॉर्म देखे जाएँ तो एक सेंटेंस के अंदर नाउन फ्रेज और वर्ब फ्रेज का होना ज़रूरी होता है, एक ऑब्जेक्ट का होना भी ज़रूरी होता है। इसी तरह अगर हम सेंटेंस को फंक्शन के अकॉर्डिंग देखें तो इसके अंदर एक सब्जेक्ट और एक प्रेडिकेट होना ज़रूरी होता है। उम्मीद है कि आपको इस सिंटैक्स की वीडियो समझ आ गई होगी। अगर आपका कोई क्वेश्चन रह जाता है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगली वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।